फ्रेंड्स, Data Structure सीखने की सीरीज में आज हम देख रहे हैं हमारा चैप्टर 30, जिसमें हम देखेंगे threaded binary tree. Threaded binary tree क्या है, इसको समझने से पहले हम लोग समझते हैं कि इसकी ज़रूरत क्या पड़ती है। सबसे पहले हम बात करते हैं एक ट्री की। हम जानते हैं ट्री का जो लिंक्ड रिप्रेजेंटेशन होता है उसके लिए हमारे पास होता है एक रूट नाम का पॉइंटर, और ये पॉइंटर पॉइंट कर रहा होता है रूट नोड को। जनरली हम जब नोड बनाते हैं तो उसमें डेटा रखने के लिए एक पार्ट होता है, आप इसको की बोल सकते हैं, डेटा बोल सकते हैं, इन्फो बोल सकते हैं। ये वो वेरिएबल है जिसमें हम एक्चुअल डेटा रख रहे हैं, जो भी डेटा हमको रखना है। और इसके अलावा हम दो पॉइंटर्स बनाते हैं, एक लेफ्ट पॉइंटर होता है और एक राइट पॉइंटर होता है। ये जो लेफ्ट और राइट पॉइंटर हैं ये लेफ्ट नोड को और राइट नोड को पॉइंट करते हैं। तो हम जानते हैं ट्री इस तरीके से बनता है। तो यहाँ पर भी एक नोड होगा, यहाँ पर भी एक नोड होगा, राइट। और इसके अंदर भी हमारे पास लेफ्ट और राइट पॉइंटर्स होंगे, ठीक है। इस नोड में भी लेफ्ट और राइट पॉइंटर होंगे और बीच में डेटा पार्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर एक और नोड का एड्रेस हो गया, ठीक है। यहाँ पर मैंने लेफ्ट और राइट पॉइंटर बना लिए, बीच में नोड बना लिया। थोड़ा सा तिरछा है पर चलेगा। यहाँ पर भी एक नोड बना लेता हूँ, ठीक है। हर एक नोड के अंदर मैंने तीन तीन वैल्यू रखी हुई है, एक लेफ्ट पॉइंटर, एक की वैल्यू और एक राइट पॉइंटर, ठीक है। यहाँ पे भी बना सकते हैं, इनके नीचे भी बना सकते हैं, इसके नीचे भी एक बना देता हूँ, यहाँ पर भी एक। चलिए, ये तो एक एग्जाम्पल के लिए मैंने ट्री बनाया हुआ है। अब जरा इसमें आप एक बात बताइए, नल कहाँ कहाँ रखा हुआ है, यानी कौन कौन से पॉइंटर्स हैं जहाँ पे नल रखा हुआ है। तो आप ध्यान से देखिए, ये वाला नोड, इस नोड में यहाँ पर क्या है, यहाँ पर रखा हुआ है नल, राइट। नल को कैसे डिनोट कर दूं मैं, मैं एक क्रॉस लगा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ नल रखा हुआ है, ये क्या है, राइट पॉइंटर है इस नोड का। यहाँ लेफ्ट पॉइंटर में क्या रखा हुआ है, नल रखा हुआ है। यहाँ पे लेफ्ट और राइट दोनों में ही नल रखा है। जिस नोड के लेफ्ट और राइट दोनों में नल रखा होता है वो लीफ नोड होता है। तो हर वो नोड जिसके लेफ्ट और राइट पॉइंटर में नल रखा है वो लीफ नोड है।
तो आपने देखा कुछ नोड ऐसे होते हैं जिस जो लीफ नोड होते हैं जिसके दोनों ही पॉइंटर्स लेफ्ट और राइट नल कंटेन करते हैं, और कुछ पॉइंट कुछ नोड ऐसे भी होते हैं जिनका सिंगल चाइल्ड होता है, तो एक पॉइंटर में तो एड्रेस होता है पर दूसरा वाला पॉइंटर नल कंटेन कर रहा होता है। बाकी के जो इंटरनल नोड्स हैं उनमें कोई ना कोई एड्रेस रखा हुआ है पॉइंटर्स में, पर आप देखिए कितने सारे पॉइंटर वेस्ट हो रहे हैं। मेरे कहने का मतलब है कि कितने सारे पॉइंटर हैं जिसमें नल रखा हुआ है, यानी वो पॉइंटर तो है पर उसमें कोई एड्रेस नहीं है, तो वेस्ट हो रहे हैं। तो हम इसका कुछ यूज कर सकते हैं। अगर हम इसमें कुछ यूजफुल इंफॉर्मेशन रख लें तो ये पॉइंटर्स हमारे काम आ जाएंगे। इसी के लिए Threaded Binary Tree का कॉन्सेप्ट बनाया गया। Threaded Binary Tree क्या है? Threaded Binary Tree दो तरह के होते हैं, एक कहलाता है सिंगल थ्रेडेड, दूसरा कहलाता है डबल थ्रेडेड। सिंगल थ्रेडेड में हम राइट वाले पॉइंटर में इन ऑर्डर सक्सेसर का एड्रेस रखते हैं। इन ऑर्डर सक्सेसर क्या होता है? यानी अगर किसी ट्री को इन ऑर्डर ट्रैवर्स किया जाए, इन ऑर्डर ट्रैवर्स करने का मतलब क्या होता है? इन ऑर्डर ट्रैवर्स करने का मतलब होता है पहले लेफ्ट सब ट्री को प्रोसेस करें, फिर रूट को प्रोसेस करें, यानी नोड के इन्फो को प्रोसेस करें, और उसके बाद राइट सब ट्री को प्रोसेस करें। ये इन ऑर्डर ट्रैवर्सिंग कहलाती है। तो अगर कोई ट्री इस तरीके से बना हुआ है, लेट से 50, उसके लेफ्ट में है 40, उसके राइट में है 70, ठीक है, फिर 40 के राइट में है 45। वैसे मैंने ये बाइनरी सर्च ट्री बनाया, पर कोई ज़रूरी नहीं कि बाइनरी सर्च ट्री की बात करूं, सिंपल बाइनरी ट्री की भी बात कर सकते हैं आप। आप जब इसको इन ऑर्डर ट्रेवर्स करेंगे तो 50 को एक्सेस करने से पहले 50 का लेफ्ट सब ट्री एक्सेस होगा। अब लेफ्ट सब ट्री में फिर से इन ऑर्डर एक्सेस करेंगे तो 40 से पहले उसका लेफ्ट सब ट्री एक्सेस होगा, पर लेफ्ट में नल है इसलिए 40 पहले एक्सेस हो गया, फिर उसका राइट यानी 45। तो पहले 40 फिर 45। तो 40 का इन ऑर्डर सक्सेसर कौन हुआ? 45। 45 का इन ऑर्डर सक्सेसर कौन सा होगा? क्योंकि ये लेफ्ट सब ट्री जैसे ही प्रोसेस हो जाएगा रूट प्रोसेस होगा, दैट इज 50। तो 45 के बाद अगली वैल्यू कौन सी आने वाली है? 50। 50 के बाद कौन सी वैल्यू आने वाली है? 70। सक्सेसर मतलब बाद में।
इन ऑर्डर सक्सेसर मतलब अगर इन ऑर्डर ट्रेवर्सिंग करेंगे तो नोड के बाद कौन सा नोड आएगा। तो 45 का इन ऑर्डर सक्सेसर होगा 50। ऐसे ही हर नोड का कोई इन ऑर्डर सक्सेसर होगा। हाँ, हालांकि जो लास्ट वाला नोड होगा उसका कोई इन ऑर्डर सक्सेसर नहीं होगा क्योंकि वो लास्ट होगा, उसके बाद कोई है ही नहीं। तो अब आप देखिए कि जो राइट पॉइंटर है अगर उसमें नल है तो हम उसमें इन ऑर्डर सक्सेसर का एड्रेस रख देंगे। मतलब अब पहले तो देखिए राइट पॉइंटर नल किसमें, जैसे ये यहाँ पे राइट पॉइंटर नल है तो मैं क्या करता हूँ इसमें इन ऑर्डर सक्सेसर रख देता हूँ। अब आपको ध्यान कैसे रहेगा, तो मैं इसको कुछ वैल्यूज दे दूँ। जैसे मैं इसको वैल्यू दे देता हूँ वन, इसको वैल्यू दे देता हूँ टू, इसको वैल्यू दे देता हूँ थ्री, इसको वैल्यू दे देता हूँ फोर, इसको वैल्यू दे देता हूँ फाइव, ठीक है, इसको वैल्यू दे देता हूँ सिक्स, इसको वैल्यू दे देता हूँ सेवन। ओके, तो अगर मैं इन ऑर्डर ट्रेवर्सिंग करूँ तो किस ऑर्डर में होगी ट्रेवर्सिंग, जरा उसको देखिए। सबसे पहले मैं यहाँ लिख देता हूँ। सबसे पहले हम लेफ्ट को प्रोसेस करेंगे, वन का लेफ्ट सब ट्री ये है। फिर टू को टू को प्रोसेस करने से पहले मुझे टू का लेफ्ट सब ट्री प्रोसेस करना होगा। फोर को प्रोसेस करने से पहले फोर का लेफ्ट सब ट्री पर फोर के लेफ्ट में कोई नहीं है तो फोर से ही स्टार्टिंग करेंगे। सबसे पहले फोर, फोर का राइट हो गया सेवन, सेवन हो जाने के बाद टू का लेफ्ट सब ट्री प्रोसेस हो चुका है तो अब टू को प्रोसेस कर दीजिए, टू के राइट में कोई नहीं है वरना वो प्रोसेस होता। फिर वन का लेफ्ट सब ट्री प्रोसेस हो चुका है तो अब वन को प्रोसेस कर दीजिए। अब वन का राइट सब ट्री प्रोसेस करेंगे तो राइट सब ट्री ये है, तो थ्री का पहले लेफ्ट करें, लेफ्ट मतलब फाइव, फाइव के बाद फिर रूट करें यानी थ्री, थ्री के बाद फिर सिक्स। अब देखिए टू का इमीडिएट इन ऑर्डर सक्सेसर कौन सा है, ये मैंने इन ऑर्डर में लिखा हुआ है, तो टू का इमीडिएट इन ऑर्डर सक्सेसर है वन, क्योंकि टू के जस्ट बाद आ रहा है वन। तो इस राइट पॉइंटर में मैं एड्रेस रख लेता हूँ इन ऑर्डर सक्सेसर यानी वन वाले नोड का। और देखिए राइट पॉइंटर में कहाँ नल है, राइट पॉइंटर में ये सेवन वाले में देखिए राइट पॉइंटर में नल है, तो राइट पॉइंटर में सेवन के बाद कौन आ रहा है, सेवन के बाद इन ऑर्डर सक्सेसर है टू, तो यहाँ पर मैं एड्रेस रख लेता हूँ टू वाले नोड का। इसी तरीके से फाइव वाला नोड देखिए, इसमें भी राइट पॉइंटर नल है, तो फाइव का इमीडिएट सक्सेसर है थ्री, तो मैं इसमें थ्री वाले का एड्रेस रख देता हूँ। और देखें सिक्स सिक्स वाले का कोई इमीडिएट सक्सेसर नहीं है तो उसका राइट पॉइंटर पे मैं कुछ भी नहीं रख रहा हूँ, यानी जिसका इमीडिएट सक्सेसर है उसी के राइट पॉइंटर में मैं सक्सेसर का एड्रेस रख रहा हूँ। तो आप देखिए फिर भी मैंने एक एलिमेंट छोड़ दीजिए, लेकिन बाकी सब में राइट पॉइंटर में एड्रेस रख दिया, तो उनका कुछ यूजेज हो गया। फ़ायदा क्या? फ़ायदा अभी मैं समझाता हूँ आपको, लेकिन हमको ये समझ में आया कि हमने राइट पॉइंटर यूज़ कर लिया। इसको बोलते हैं सिंगल Threaded Binary Tree, क्योंकि हमने सिर्फ एक पॉइंटर का इस्तेमाल किया। डबल थ्रेडेड की बात करेंगे तो हम लेफ्ट पॉइंटर का भी इस्तेमाल करेंगे। जैसे हम सक्सेसर देख रहे हैं वैसे हम प्रेडिसेसर देख सकते हैं। प्रेडिसेसर देखने का मतलब क्या होगा? प्रेडिसेसर का मतलब होगा एक पहले वाला, इन ऑर्डर ट्रेवर्सिंग ही करेंगे और एक पहले वाला। अब देखिए लेफ्ट सब ट्री किसका, मैं यहाँ पे देखता हूँ लेफ्ट पॉइंटर, जैसे कि ये फोर वाला नोड देखिए, इसमें जो लेफ्ट पॉइंटर है ये नल है, नल है इसका मतलब इसको मैं यूज़ कर सकता हूँ, पर फोर तो पहले ही नोड है, इसके पहले तो कोई नोड है ही नहीं, तो इसका कोई प्रेडिसेसर नहीं होगा। और कोई नोड देख लीजिए, जैसे सेवन, सेवन का लेफ्ट पॉइंटर नल है, तो हम यहाँ पे कर सकते हैं। सेवन का इमीडिएट प्रेडिसेसर कौन है? देखिए सेवन के पहले कौन आ रहा है, फोर, तो यहाँ पे हमने एड्रेस रखा किसका, फोर वाले नोड का। और देखिए फाइव वाला जो नोड है इसका लेफ्ट पॉइंटर ये नल है, इसलिए हम इसमें प्रेडिसेसर का एड्रेस रखेंगे। प्रेडिसेसर कौन है फाइव का, वन, तो मैं यहाँ पर वन वाले का एड्रेस रख देता हूँ। सिमिलरली देखिए सिक्स पे, सिक्स का प्रेडिसेसर थ्री है, तो यहाँ से मैं कर देता हूँ थ्री को पॉइंट। तो अभी मैंने दोनों ही पॉइंटर का इस्तेमाल कर लिया है। ऐसे में ये कहलाता है double threaded binary tree. In a simple threaded binary tree, the null right pointers are used to store in order successor, जो अभी मैंने आपको बताया। अगर राइट पॉइंटर नल है तो ही हम उसके अंदर इन ऑर्डर सक्सेसर रखेंगे। अच्छा, ऐसे में ट्री का जो नोड का स्ट्रक्चर होगा वो कैसा होगा? की वैल्यू रखने के लिए हमको एक वेरिएबल चाहिए, लेफ्ट और राइट पॉइंटर्स चाहिए, और फिर बूलियन टाइप के हमें एक वेरिएबल की ज़रूरत पड़ेगी जिसमें ट्रू या फॉल्स वैल्यू रखी जाएगी, यानी इस थ्रेडेड। अब देखिए डॉस बेस्ड अगर आप सी पढ़ रहे हैं तो उसमें बूल डेटा टाइप नहीं होता है, तो आप इंट टाइप का वेरिएबल बना लीजिएगा इस थ्रेडेड को, और इस थ्रेडेड के अंदर वैल्यू वन या ज़ीरो रखिएगा।
और जो लोग 32 बिट या 64 बिट कंपाइलर पे काम कर रहे हैं उनके पास बूल डेटा टाइप होता है और बूल टाइप का वेरिएबल हम बना सकते हैं जिसकी वैल्यू ट्रू या फॉल्स हो सकती है। तो is threaded is used to indicate whether the right pointer is normal right pointer और a pointer to in order successor. यानी अगर इस थ्रेडेड की वैल्यू ट्रू होती है, इसका मतलब है राइट पॉइंटर सक्सेसर को पॉइंट कर रहा है, इन ऑर्डर सक्सेसर को, वरना वो एक नॉर्मल पॉइंटर है जो चाइल्ड नोड को पॉइंट कर रहा होगा। गॉट it? यदि ऐसा हो सकता है ना कि राइट पॉइंटर में एड्रेस रखा है, अब एड्रेस रखा है तो वो चाइल्ड नोड का एड्रेस है या इमीडिएट सक्सेसर का एड्रेस है, ये कैसे पता चलेगा? इसीलिए इस थ्रेडेड वेरिएबल बनाया। इस थ्रेडेड वेरिएबल में अगर वैल्यू वन है तो right pointer in order successor को पॉइंट कर रहा है। इस थ्रेडेड की वैल्यू अगर जीरो है तो राइट पॉइंटर जैसे नॉर्मली राइट चाइल्ड को पॉइंट करता है वैसा कर रहा है। अब बेनिफिट्स की बात करें कि ये Threaded Binary Tree का बेनिफिट क्या है। आप याद करिए कि अगर इन ऑर्डर ट्रेवर्सिंग मुझे करनी होगी, सोचिए इन ऑर्डर ट्रेवर्सिंग करनी होगी तो इसकी एल्गोरिथम कैसी होगी। आप अगर आपको ध्यान है कि किस तरीके से इसकी एल्गोरिथम करते हैं, पहले हमने इसका प्रोग्राम देखा हुआ है, तो हमें स्टैक मेंटेन करना पड़ता है। स्टैक मेंटेन करें या रिकर्शन से काम करें, हमें क्या करना होता है, हमें एक स्टैक बनाना होता है। अगर मैं वन से पहले उसके लेफ्ट सब ट्री को प्रोसेस करना चाहता हूं तो फिर एक बार मैं लेफ्ट सब ट्री के पास पहुंच गया तो वापस वन का एड्रेस मेरे को नहीं मिलेगा ना। भाई देखिए, पेरेंट नोड के पास तो चाइल्ड नोड का एड्रेस होता है, पर चाइल्ड नोड के पास पेरेंट नोड का एड्रेस नहीं होता। तो सोच के देखिए, वन से पहले अगर मुझे टू वाले नोड को प्रोसेस करना है तो मेरे पॉइंटर में टू का एड्रेस आ गया होगा। अब मैं इस लेफ्ट सब ट्री को प्रोसेस कर रहा हूं, लेकिन अब जब मुझे वन को वापस प्रोसेस करना है तो मैं वन का एड्रेस है कहाँ मेरे पास, नहीं है। इसीलिए हम क्या करते हैं, स्टैक के अंदर नोड के एड्रेस रखते जाते हैं। यानी वन का एड्रेस पहले मैं स्टैक में रख दूंगा, उसके बाद मैं पॉइंटर के अंदर टू का एड्रेस रखूंगा, फिर टू का भी एड्रेस मैं स्टैक में रख दूंगा और फोर को पॉइंट करने लगेंगे। फोर जब प्रोसेस हो जाएगा, सेवन जब प्रोसेस हो जाएगा, उसके बाद उसके बाद मैं स्टैक में से टू निकालूंगा और उसको प्रोसेस करूंगा। तो ये स्टैक मुझे मेंटेन करना होता है। ये जस्ट रिवीजन के लिए मैंने आपको बताया।
अगर आप रिकर्शन से करना चाहें तो रिकर्शन से करें, पर रिकर्शन करना होगा, या तो रिकर्शन करें या लूप से करेंगे तो फिर स्टैक का इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये दोनों ही इस्तेमाल नहीं करने पड़ेंगे यदि आपने Threaded Binary Tree का इस्तेमाल किया है, क्योंकि अगर आप इन ऑर्डर ट्रेवर्सिंग करते हैं स्पेसिफिकली तो नोड में अगर राइट पॉइंटर सक्सेसर को पॉइंट कर रहा है तो हमें कहीं स्टोर करने की ज़रूरत ही नहीं थी ना, राइट पॉइंटर के अंदर ही अगले नोड का एड्रेस। तो टू को प्रोसेस करने के बाद मुझे वन को प्रोसेस करना है और टू के पास ही राइट पॉइंटर के अंदर वन का एड्रेस रखा हुआ है, तो मुझे स्टैक की क्या ज़रूरत है। अगर ये थ्रेड नहीं बना होता तो मुझे स्टैक की ज़रूरत पड़ती, अभी स्टैक की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि टू के बाद जो अगला नोड मुझे एक्सेस करना है उसका एड्रेस तो टू के पास रखा हुआ है। तो इन ऑर्डर सक्सेसर का एड्रेस रखे होने की वजह से इन ऑर्डर ट्रेवर्सिंग में हमको फ़ायदा मिल जाएगा, हमको कोई स्टैक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये परफॉर्मेंस को बढ़िया कर रहा है, क्योंकि पॉइंटर तो बन रहा था साहब, राइट पॉइंटर तो पहले भी एग्जिस्ट कर रहा था, लेकिन अब आपने उसका कुछ यूज़ कर लिया है तो मेमोरी तो कोई बढ़ी नहीं, लेकिन आपको स्टैक या रिकर्शन नहीं करना पड़ा, उससे आपकी मेमोरी ज़रूर बच गई, इसलिए ये बेनिफिट है। यदि आपको ये Threaded Binary Tree का लेक्चर समझ में आया हो तो आप इसको Like करिए। यदि आपको लगता है कि इस तरह के वीडियोस आपको बहुत काम आ रहे हैं तो आप इस चैनल को भी SUBSCRIBE करिए। आपको अगर मेरे सारे वीडियोस एक ऑर्गेनाइज्ड वे में चाहिए तो आप मेरी वेबसाइट पे विजिट करिए www.mysirg.com। इस वेबसाइट पे केवल Data Structure ही नहीं, C, C plus plus, Java, P H P, D B M S या प्रोग्रामिंग एक्सरसाइज, ये सब कुछ मिलेगा। इन सब के वीडियोस हैं, प्रॉपरली ऑर्गेनाइज करके इनके लिंक्स रखे हुए हैं, तो आप एक सीक्वेंस में सारे वीडियोस बड़े आराम से देख सकते हैं। यदि आपको लगता है कि ये वाकई यूज़फुल है तो जैसे ये आपके काम आए हैं, बहुत लोगों की ज़रूरत हो सकती है। मैं इसे फ्री में इसलिए प्रोवाइड कर रहा हूँ ताकि ये सब लोगों तक पहुँचे। अगर आप हेल्प करना चाहते हैं, आपको अच्छा लगा है, तो आप सिर्फ इतना करिए कि इसको Share करिए, अपने फेसबुक वॉल पे Share करिए। जितना ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचा सकते हैं उतने ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइए, क्योंकि ये फ्री में देने का मकसद ही ये है कि ये सब लोगों तक पहुँचे और सब लोग आसानी से इसको सीख सकें। Thank you.